अरे बड़ी बहु, चाय बन गई तो जल्दी से लिया, आज तो आठ बजा दिये तुमने बहु, मेरे भी शुगर की गोली ले आना जी, जी लाई माम्मी जी, पापा जी प्राची गुच्से में दाद पीशते हुए बढ़बढ करने लगती है इन खुसट पुड़व बुड़िया ने तो दुखी करके रख दिया है पापा जी को भी दिन भर में 36 चाय की पियाली पिला दो, तो भी मन नहीं भरेगा और माजी, वैसे तो शुगर की पेशिंट है, लेकिन दिन भर कभी पकोड़ी तो कभी समोसे तरले की ओड़ा फरमाती है और फिर रात में बुलेंगी, बहुँ शरीर बड़ा दुख रहा है मालेश करती, कसम सी, खोन पीके रखा है इतने में प्राची की माँ अनू फोन कर देती है कैसी है मेरी डार्लिंग डॉर्चर, क्या पताओ माँ, इन ससुराल वालों ने आपकी बेटी की हालत खाना बनवा बनवा कर खराब करती है पता नहीं क्या सोचकर आपने मुझे कॉलेज की डिगरे दिलवाई थी उससे तो बेटर आप मुझे बर्तन दूने में दस आइटम और सबजियां खाना बनाने का कोर्स करा थी गोल रोटी बनाना सिखाती तो मुझे दो साल बाद भी इतने दिकत नहीं आती प्राची जस चल ममी मेरी मेरी ससुरार में लंका लगी हुई है और आप कह रही है कि मैं चल करूँ ये बताए किसी लिए फोन किया था पूशने के लिए की रक्षा बंदन पर तू आ रही है वैसे तेरी परिशानी का एक जोर का दोड है मेरे पास देवरानी लेया और घर की जिम्मेदारी से मुक्त हो जा आपको नहीं पता ममी ये आजकल की देवरानी बड़ी चंट होती है अच्छी लड़गी मिले तब तो शहर में अरे तो किस ने कहा है शहर में ढूणने को कोई सीधी साधी गाउं वाली को लेया जो तेरी मुठी में भी रहेगी और तेरा दब दबापी बना रहेगा अपनी मा के सिखावे पर प्राची अपने देवर शाम के लिए गाउं की लड़गी ढूणती है और उसे आरती जच जाती है जिसे अपनी देवर की शादी करके वो देवरानी बना लाती है और चाल भरी मुस्कुराहट के साथ घर में स्वागत करवाती है आईए आईए मेरी देवरानी ची दाने बाग हमारी जो आपके कदम बदारे चलो दाहिने पहर से कलश किरा कर ससुराल में आओ गाउं के रहन सेहन में पली बड़ी आरती बहुत ही संसकारी थी लंबे घने केश, बोलचाल में मिठास और सूरत में बसी साथगी से उसके गुणों का मखान कर रही थी देवरानी सास असुरा जिठानी के पैर चूती है अरे-अरे खुश रहो-खुश रहो, सदा सुहागन रहो वैसे तो देवरानी जिठानी का रिष्टा कच्ची केरे के जितना खटा मीठा होता है लेकिन मेरे लिए तो मेरी छोटी बहन जैसी है इसलिए मैं तुमसे कभी लड़ूंगी नहीं, प्यार से रखूंगी हम भी आपको सदा बड़ी बेहन का दर्जा देंगे जिठानी जी पलक मैं चलो चाची के पैच्ची ओ, निमस्ती चाची कितने प्यारे बच्ची हैं, ये लीजी, ये चौकलेट आप दोनों के लिए तेंक्यू चाची अपनी खुशाल परिवार को देखकर लक्षमी खुशी से भर कर कहती है भगवान के क्रपा से आज मेरा परिवार पूरा हो गया बस भगवान करे तुम दोनों देवरानी जिठानी में इसी तरह तालमेल बनी रहे लेकिन जो भी बाते प्राची ने अपनी गरीब देवरानी से कहीं थी वो किवल डींगे थी पहले दिन से सारी जिम्मेदारी जेठानी ने देवरानी पर थोप दी थोड़े टाइम बाद आरती गर्बवती हो जाती है इसी बीच में रक्षा बंदन का त्योहार आ जाता है जिससे देवरानी को उल्टी पर उल्टी लग जाती है फिर भी प्राची अपनी गरीब देवरानी पर दामन चलाती है अरे ओ मेरी गरीब देवरानी यहां पड़े-पड़े पलंद क्यों दोड रही हो राखी के परव का दिन है और तुमने एक पखवान नहीं बनाया प्राची बाभी सुबह से बहुत उल्टी हो गई है शरीर में ताकत नहीं मिल रही आज के लिए आप रसोई संभाल लो ये सुनते ही जेठानी दांट पीस लेती है और देवरानी को ताने देने लगती है अच्छा जी जब मैं पकवान तलूंगी तो तुझे क्या अंड़े देने के लिए लाई हूँ मैं देवरानी बनाकर मेरी महरमानी है कि आज तु इतने बड़े घर में है पर नजेस करीबी से मैं तुझे उठा कर लाई हूँ न किसी मिट्टी के घर में तेरी शादी होती जेठानी के इन बातों से बिचारी करीब देवरानी को बहुत ठीस पहुचती है वो अपने बिगड़ी सेहत में भी रोते हुए रसोई में आकर रक्षा बंधन की पकवान बनाने लगती है जिस दिन मैं दुलन बन कर आई थी उस दिन तो जेठानी जी ने कितनी मीठी बाते की थी लेकिन किसी ने ठीक ही कहा है कहने और करने में अंतर होता है बिचानी गरीब देवरानी का सारा दिन रसोई में खड़े-खड़े पकवान बनाते हुए निकल गया जबकि जिठानी ने रक्षा बंधन वाले दिन एक तिन का टस से मस नहीं किया इसी तरहें साल गुजरने लगे अब आरती के भी दो बच्ची हो गए छे साल के बेटी इच्छा और गोत का एक बेटा लेकिन बीते इन सालों में जिठानी का बरताव अपनी गरीब देवरानी के प्रती और रोखा हो चुका था जिठानी जी गैसिलंडर ख़त्म हो गया है मंगादी जी खाना बनाने में बड़ी तेर हो गई है तभी जिठानी बड़ी बड़ी आँखे दिखाते हुए कंजूसी से बोली बोलो भला इतनी जल्दी जल्दी चीज़े खत्म करोगी तो कैसी काम चलेगा बहुत खुला हुआ हाथ है तुम्हारा जिठानी जी इस बार तो मैंने एकदम हिसाब किताब से ही चलाया पूरे के पूरे डेड़ महिने में खत्म हुआ है सिलेंडर अब उससे जादा क्या चलेगा जवाब सुनका जिठानी चिड़ पड़ी अच्छा जी तो दो कड़ी की तीवरानी मुझसे जुबान लड़ाए की नहीं मंगा थी सिलेंडर जा अच्छुली पर खाना बना जैसे अपने मायके में बनाती थी उपले और घास पूस छोग कर वहाथ अमीरी की हवा लग गई है इसलिए अपने करीब दिन भूल गई आरती के अमीर घमंडी जिठानी हर बार जली कटी बाते सुना कर उस बीचारी का दिल दुखा थी एक तरव अपने दूद मुहे बेटे को बोरी पर सुला कर वो चुलहे पर खाना बनाने लगी छोटी सी इच्छा भी अपने मा की दुखों को देख देख कर चुलहा सुलगा रही थी मा तुम चिंता मत करो तुम खाना बनाओ में चुलहा जलाती हूँ अमीर घमंडी जिठानी अपनी गरीब देवरानी को बड़ा दुखत दे रही थी आर्थी के साससुर भी ये सब देख रही थी लेकिन वो उसके मदद करने में असमर्थ हो चुके थी क्योंकि धोकी से प्राची ने सारी जमीन जायदाद अपने नाम लिख वाली थी किसी तरहां रोटी पानी बनाने के बदले में ही आर्थी और उसके बच्चों के सरपवू छट भी थी जिठानी के दोनों बच्चे भी उसके जितने ही गवंडी थे मम्मी मम्मी राकी आने वाली है इस बार में रक्षा बंदन पर शेरवानी पहनूँगा आर्म जी का उन चाहिए मम्मी और सैंडल भी हाँ क्यों नहीं मेरी प्यारी प्यारी बच्चों तुम दोनों के लिए तुमें सारा बाजार खरीतूंगी चलो चलते हैं दोनों को संग लेकर जिठानी जब जाने लगती है तभी देवरानी की गरीब बेटी आंचल पकड़ते हुए कहती है ताई जी ताई जी मैं भे आपके और पलक देदियों मैं भी आके साथ चलो क्या मुझी भी अपने भाई डुगों के लिए राकी खरीतनी है जीठानी ठा के मार कर हस पड़ी मैंगो की टिंगो पहले ये बता तेरे पास राकी खरीतने के पैसे हैं पैसी टे नहीं है मेरे पास आप दिला दिना क्यों री? क्या मैंने तेरे बाप की कमाईगा रखी है? चल हट बड़ी निर्दय पंसी चिठानी बच्ची को लाद मार कर चली गई उसी समय श्याम मजदूरी करके आ जाता है इच्छा के हाथों से खून बहरा था चुपो जा, चुपो जा मेरी बच्ची बावी आपका दिल है कि पत्थर मेरी फूल सी बेटी को धक्का मार दिया अरे भगवान से डरो, मेरी पत्नी को सदा ही रही हो अब मेरे नन्ने नन्ने बच्चों के पीछे भी पड़ गई हो अच्छा हुआ जो विवेक भाईया या नहीं है वरना आपके असलियत देख कर उनके दिल को बहुत दुख लगता उस वक्त बौकला कर गुसे में प्राची ने ना आव देखन अताव और गरीब देवरानी के परिवार को रक्षा बंदन के त्योहार में घर से बेघर कर दिया निकल जाओ तुम सारे के सारे नमक हराम जब बिना घर के दरदर भटकों के सड़कों पर तब अकल ठिकाने आएगी प्राची बहु इतनी भी जुलमी बद्बन आरे अपने गरीब देवरानी पर थोड़ा तो तरस खा दूद पीते बच्चों को लेकर वो कहां भटके की बारिश के मौसम में आपको बड़ी हमदर्ती हो रही है माजी मेरी करीब देवरानी से तो आप भी जा सकती है दरवाजा खुला है ससुराल से विदा लेते हुए रोते हुए आर्ती ने अपनी सा ससुर के आशिरवाद लेकर उनसे कहा माजी आप हमारी चिंता मत कीजी आप और बाउजी ठीक से रहना चलती है देवरानी के परिवार को घर से निकाल कर जिठानी मौज उड़ाने लगी उधर कई रात सड़क पर भूखे प्यासे गुजर्टने के बाद आर्ती ने भूख से मुर्जाए अपने दोनों बच्चों की चेहरे को देख कर कहा अजी ऐसी तो जिंदगी नहीं जाएगी हमें कुछ तो काम धाम करना होगा ये लेजे मेरे कान की बाली बेच आईए इसे हम राकी का भाजार लगाएंगे मुझे माफ कर देना मैं साथों वचन मैंसे कोई भी वचन नहीं निवा पाया आर्ती ऐसा मत कहिए आप मेरी संग है ना तो ये दुख पे काट लूँगे मैं दोनों पती पतनी पेट पालने के लिए राकी बेचने रगे इधर जेठानी ने रक्षा बंदन के दिन लाकों की साड़ी पहनी चपन पकवान बनाए और अपने बच्चों से राकी बंदवाई चलो पलक भाया को राकी बंदो और ये काजू कतली खिलाना ये मेरे बेटे की फेवरेट है कुछ देड में जिठानी का भाई भी आ गया और उसने भी खुब अच्छे से राकी मनाई तबी एकदम से प्राची का पती विवेक आधम का पती को देखकर जिठानी का चहरा पीला पढ़ गया वव विवेक तुम एकदम से क्यों प्राची मुझे देखकर खुशी नहीं हुई मीरा वो मदलिब नहीं था लेकिन बताया भी नहीं श्याम कहा है? श्याम? श्याम? श्याम कहा है? अरे कहा है श्याम तुम्हारा देवर? बुलाओ से! प्राची मनगरत कहानी रशने लगी. विवेक तुम्हारा छोटा भाही बड़ा दगापास निकला. उन्होंने चोरी की थी इसलिए मैंने उन्हें निकाल दिया. जूट! सरा दिवरानी हो रही है न? ये लोग मुझे सडक पर मिले. तुम्हारा दिल नहीं कापा छोटे-छोटे बच्चों से घर चीनते हुए? एक बात जान लो. ये घर जितना मेरा है उतना ही मेरे छोटे भाई और उसकी पतनी का भी है. या तुम अकेली यहां रहो. मैं सब को लेक मुझे से बड़ी है. देखा, इसको कहते हैं बड़ापन. इतना कुछ सैकर भी तुम्हें माफ कर रही है. आएंदा आरती का दिल मत दुखाना क्योंकि अब वो मेरी बेहन है. ये सुनकर आरती का मन भराया. उसने विवेक को राकी बांद कर रक्षा बंदन मनाया. अब उस की जिन्दिगी में सब कुछ ठीक था. प्राची ने घमड त्याग दिया और बिगड़े हुए रिष्टों को जोड लिया.